तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। जैसा कि मैंने अभी आपको कल वीडियो बना के बताया था कि Samsung A52s में एक नया अपडेट आ चुका है, या फिर बोल सकते हैं Samsung A52s में one UI 6.0 का अपडेट आ चुका है। आज मैं उसके अंदर के आपको टॉप के फीचर्स बताने वाला हूं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं और बहुत डेली लाइफ के लिए बहुत ही काम के फीचर्स हैं। क्या क्या ये नए फीचर्स है, कैसे मिलेंगे, कैसे यूज करेंगे, सब मैं आगे आपको बताने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोरा, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ Samsung A52s के one UI 6.0 के नए फीचर या बोल सकते हैं टॉप के फीचर्स जो कि आपको मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जाना है अबाउट फोन में, एंड then यहाँ चले जाना है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा मोबाइल अपडेट हो चुका है और मैं यहाँ पर android 14 में आ चुका हूँ। आपको दिख रहा होगा android 14 में मैं आ चुका हूँ। यहाँ पर बात करें सबसे पहले नए फीचर्स की, वो है क्विक पैनल को लेके। आप देखेंगे क्विक पैनल को यहाँ पर पूरी तरह से नया डिजाइन दे दिया गया है। ये आपको ऊपर की तरफ वाईफाई और ब्लूटूथ कनेक्शन के लिए परमानेंट मिलेंगे। अगर आप इसको स्वैप भी करेंगे तो वो वहां से कहीं नहीं हिलने वाले, वो वहीं रहने वाले हैं। बीच में आपको बहुत सारे आइकन्स या बहुत सारी सेटिंग्स हैं जो बीच में मूव होती रहेंगी। एंड then नीचे आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन दे दिया गया है, साथ में नीचे आई कंफर्ट का और डार्क का मोड का ऑप्शन दे दिया गया है, नीचे smart smart view and device control का ऑप्शन दिया है। यहाँ पर बात करें वाईफाई की, अगर आपको वाईफाई ऑन करना है तो सिंपली आपको आइकन पे ऑन करना है, वाईफाई ऑन हो जाएगा। अगर वाईफाई की सेटिंग में जाना है तो वाईफाई वाले नेम पे आपको क्लिक करना होगा टेक्स्ट पे, और वाईफाई की सेटिंग यहाँ पर खुल जाएगी। और साथ में अगर आप इसको एडिट करना चाहें, अगर आपको इसको एडिट करना है तो एडिट पे क्लिक करेंगे तो पहली जो डिवाइस पहले जैसे आता है, मान लो एक बार आपने नीचे करा, मान लो आपने आपने इसको एक बार नीचे करा, सॉरी, अगर आपने इसको एक बार नीचे करा तो पहली बार जब आप एडिट करेंगे तो ये वाला एडिट होगा, और सेकंड में आप देखेंगे सेकंड स्क्रीन पे ये वाली, आपको दोनों में से कोई सी स्क्रीन एडिट करना है तो आप यहाँ पर एडिट कर पाएंगे। दोनों तरफ से आप इसको एडिट कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का ये आपको दिया गया है। उसके बाद बात करें इसी के अंदर एक और नए फीचर्स की, वो है इसके अंदर पूरी नोटिफिकेशन की। तो आप देखेंगे अब इसकी नोटिफिकेशन पूरी तरीके से री अरेंज कर दी गई है, अलग से बॉक्स बन के आ रहे हैं कि सेपरेट सेपरेट ऐप्स के अलग अलग बॉक्स दिख रहे हैं कि अलग अलग ऐप्स की नोटिफिकेशन है, ताकि आपकी इजीली आप उसको अंडरस्टैंड कर सकें। उसके बाद बात करें दोस्तों नेक्स्ट फीचर की, वो है गैलरी के अंदर। उसके बाद करें नेक्स्ट फीचर की, वो है गैलरी के अंदर। आप गैलरी के अंदर अपनी किसी भी फोटो में जाएंगे तो वहां पर आपको एक आई कलर का ऑप्शन मिल रहा होगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आई पे क्लिक करते हैं आपको दो तीन ऑप्शन वहां पर दिख जाएंगे। जैसे इसमें दिख रहा है पोर्ट्रेट इफेक्ट्स और ऑब्जेक्ट इरेजर, आप इसका यूज कर सकते हैं। मतलब इनहांस सेटिंग्स करने के लिए आपको ये यहाँ पर दिया गया है ताकि आप अच्छे से यहाँ पर सेटिंग्स कर सकें। तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल कर दिया गया है। उसके बाद बात करें इसी के अंदर नेक्स्ट फीचर की, वो है इसके अंदर यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अपनी इस एल्बम को कॉपी में या इस फोटो को अपनी कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर सकते हैं और उसको आप कहीं भी वहां पर यूज कर सकते हैं, चाहे अपने इंस्टाग्राम के लिए स्टोरी पे या <coughs> कहीं एडिटिंग ऐप पे आपको यूज करना हो उस स्टिकर को, तो आप कहीं भी उसका यूज कर सकते हैं।
तो ये यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद बात करें इसी के अंदर नेक्स्ट फीचर्स की, जो कि बहुत शानदार है। दोस्तों अगर हमें किसी को फोटोज शेयर करनी हो तो हमें क्या करना रहता था, पहले हमने सबको सिलेक्ट करा, फिर शेयर आउट पर जाते थे, फिर हम उस ऐप को सिलेक्ट करते थे जिस पे हमको सिलेक्ट करना है। बट यहाँ पर आपको एक और अच्छा ऑप्शन दे दिया गया है। अब सिंपली क्योंकि आपको यहाँ पर ड्रैग करना है, ड्रैग करने के बाद आपको जहां भी उसको शेयर करना है उस ऐप पे चले जाना। लाइक मुझे व्हाट्सअप पे शेयर करना है तो व्हाट्सअप पे गया, व्हाट्सअप पे शेयर करने के बाद मैं अपने उसी ऐप पे चला गया जहां पर जिस उसको भेजना है, और सिंपली मैंने यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया तो सारी फोटोज आ गई हैं। आप देख सकते हैं फोटोज या वीडियोज जो भी हो सब आपका ऑटोमेटिक आ गया और कहीं भी ऐप किसी भी शहर आप इसको शेयर कर पाएंगे। तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल का दिया गया है। उसके बाद बात करें दोस्तों नेक्स्ट फीचर की, वो है कैमरे की। कैमरे का आपको एक विजार्ड दे दिया गया है, जैसे कि आप देखेंगे कैमरे के अंदर आपको एक विजार्ड दे दिया गया है जो कि बहुत शानदार विजार्ड है। उस विजार्ड्स के अंदर आप अपना एक एक्शन को एड ऑन कर सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये विजार्ड्स है, इस विजार्ड्स का आप जो भी नाम देना चाहे नाम दे सकते हैं। और इसमें क्या करना चाहते हैं, लाइक आप वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं और फ्रंट कैमरे से क्रिएट करना चाहते हैं, और मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर मैंने इसको सेव पे क्लिक कर दिया। तो आप देखेंगे ये विजार्ड्स बन चुका है। आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे वीडियो में ओपन हो जाएगा और फ्रंट कैमरा आपका ओपन हो जाएगा। तो ये क्विक विजार्ड्स यहाँ पर दे दिया गया है ताकि आप इजीली एक्टिविटी कर सकें। उसके बाद बात करें नेक्स्ट फीचर की, वो भी कैमरे के अंदर ही है। अब कैमरे के अंदर अगर आपको कोई फोटो या वीडियोस को क्लिक करना हो, अब आपको डायरेक्टली कहीं भी कहीं मतलब जो उसका साइज है या उसका कैमरे का एंगल है, आप कैमरे का चेंज कर सकते हैं। जैसे कि पहले यहाँ 16 मेगापिक्सल दिखा रहा है और आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करके 64 मेगापिक्सल में भी यहाँ पर आप शूट आउट कर सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल का दिया गया है। इजीली शिफ्ट करने के लिए अगर आप वीडियो में भी होंगे तो भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा फुल एच डी और ये एच डी। और अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आपको एक मोड और दे दिया गया है यहाँ पर, सुपर स्टेडी मोड, ताकि आप कहीं भाग भी रहे हो तो आपकी वीडियो अच्छी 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 मतलब वीडियो आपकी लोकेटेड हो। और इसी के अंदर एक फीचर और दिया गया है आपको, यहाँ पर आएंगे आप, आप यहाँ पर आपको फिल्टर्स का ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ से आप अपने फिल्टर्स को एड ऑन कर सकते हैं, यहाँ सारे फिल्टर आप एड ऑन कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट फीचर की बात करें वो है इसके वाटर मार्क को लेके। वाटर मार्क के अंदर बहुत सारे नए चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि वाटर मार्क की आप पोजीशन यहाँ पर चेंज कर सकते हैं कि कहाँ चाहिए, अप अप में चाहिए, डाउन में चाहिए, आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ये अब आप इवन अपने फ्रंट फोटोज में भी वाटर मार्क डाल सकते हैं, जो कि पहले नहीं आता था। जैसे कि मान लो अगर मैं अभी फोटो लूँ फ्रंट में, अभी मान लो मैंने फ्रंट की फोटो ली है तो आप देख रहे होंगे इसमें वाटरमार्क आ चुका है, आपको दिख रहा होगा। पहले ये नहीं आता था कि फ्रंट में वाटरमार्क आए, अब फ्रंट में भी वाटरमार्क आ सकता है। और इसी के अंदर एक और नई एक और नया फीचर एड ऑन कर दिया गया है कि अगर आप नहीं चाहते कि आपको ये वाटरमार्क दिखे, आपकी फोटो में आप रिमूव करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर जाएं थ्री डॉट्स पे और रिवर्ट टू ओरिजिनल कर दें और आपका यहाँ पर वाटरमार्क हट जाएगा। आप देख सकते हैं वाटरमार्क हट गया है। तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल कर दिया गया है। उसी के बाद बात करें नेक्स्ट फीचर्स की, वो फीचर है यहाँ पर आपके नए विजार्ड्स का। तो यहाँ पर नए नए विजार्ड्स ऐड ऑन कर दिए गए। तो आपको सबसे पहले विजार्ड्स मिल रहा है वेदर्स के अंदर। तो आप यहाँ विजार्ड्स में जाएंगे, विजार्ड्स में जाने के बाद आपको जाना है वेदर वाली ऐप में।
आप यहाँ वेदर वाली ऐप में जाएंगे तो अब इसको एनिमेटेड कर दिया गया है, आपको बहुत ही शानदार एनिमेट तरीके से वो आपको बताने वाला है। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो आप देखेंगे वो आपको एनिमेटेड तरीके से बताएगा कि क्या वहाँ पर पोजीशन है, मतलब क्या वहाँ पर वेदर है। अगर ठंड होगी तो ठंड के हिसाब से बताएगा, रेनिंग होगी तो रेनिंग के हिसाब से बताएगा, अगर नॉर्मल होगा तो नॉर्मल के, जैसा कि आप देख रहे हैं वो वॉकिंग करके आपको बता रहे हैं। जैसे कि मान लो अभी ठंडी है तो वो स्वेटर पहन के है, अगर रेनिंग होगी तो रेनिंग सीजन में अलग आएंगे। तो इस तरीके से इसका ये नेविगेशन या बोल सकते हैं इस तरीके से इसका ये एनिमेशन वाला काम करने वाला है। आप देख सकते हैं किस तरीके से एनिमेशन ये काम कर रहा है। तो ये भी एक नया फीचर यहाँ पर ऐड ऑन किया गया। उसके बाद बात करें इसके अंदर ऐप मूव करने की, अगर आपको कहीं ऐप्स को किसी कहीं भी लेके जाना है तो बड़ी दिक्कत होती थी, अब आपको बहुत शानदार कर दिया गया। आपने एक, एक हैंड से ऐप को सिलेक्ट कर लेना है, किस जैसे मान लो आपको किसी ऐप्स को कहीं लेके जाना है, आपको किसी ऐप्स को कहीं ले दूसरे पेज पे मूव ऑन करना है, तो अब आपको एक हैंड से उसको क्या करना है, सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको कहीं भी लेके जाना है, सिंपली आपने एक दूसरे हैंड से उसको मूव ऑन करना है और वहां पर आके छोड़ देंगे तो सारी ऐप वहां पर आपकी मूव ऑन हो जाएंगी। तो ये फीचर भी तो मूव ऑन हो जाएंगी, तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल का दिया गया। उसके बाद बात करें नए फीचर्स की, और नए फीचर्स की, तो यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है यहाँ पर बैटरी वाले ऑप्शन पे। आप देखेंगे बैटरी का एक नया डिजाइन एक और डाल दिया गया है। पहले ये बैटरी एंड डिवाइस केयर में आता था, अब डिवाइस केयर को अकेला कर दिया गया है और यहाँ पर आपका बैटरी सेक्शन अलग अलग कर दिया गया है। तो बैटरी सेक्शन में भी बहुत सारे नए नए चेंजेस कर दिए गए हैं। जैसे कि आप देखेंगे टुडे में आपने बैटरी कितनी यूज करी वो आपको अलग से बता रहा है, कितने परसेंट आपने चार्ज करा वो तक भी हाईलाइट करके बता रहा है। जैसे मैंने एट्टी फाइव चार्ज किया था तो वो हाईलाइट करके बता रहा है। नीचे आपने कब कब बैटरी को यूजेस किया, वो कौन कौन सी जगह यूजेस किया, वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी पूरी तरह फुल डिटेल्स, पूरी ब्रीफिंग यहाँ पर मिलने वाली है। तो इस तरीके से यहाँ पर बैटरी के लेआउट को चेंज किया। बैटरी इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे तो बैटरी की इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, battery capacity, battery status and then सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल रही है। उसके बाद बात करें एक और नए फीचर्स की इसी के अंदर सेटिंग्स के अंदर, तो वो है यहाँ पर सिक्योरिटी का, जो कि बहुत ही कमाल का है। तो उसके लिए आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाना है। तो आप देखेंगे आपको एक नया यहाँ पर सिक्योरिटी का फीचर्स मिल रहा है, ऑटो ब्लॉकर्स, जो कि बहुत शानदार है, सिक्योरिटी के हिसाब से बहुत ही शानदार है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, blocks app from unauthorised storage, मतलब कि अगर आप कहीं की दूसरी तरफ से कोई ऐप डाउनलोड करते हैं या फिर बाय डिफॉल्ट कभी कोई दूसरी ऐप से आपकी कहीं वेबसाइट यूज कर रहे हो और कहीं ऐप डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाती है, तो आप इसको यूज करेंगे तो कहीं भी थर्ड पार्टी से आपके मोबाइल में कोई भी ऐप इंस्टॉल नहीं हो पाएगी। उसके बाद turn on app security check, ये क्या करेगा, आपके बार बार आपके मोबाइल को चेक करता रहेगा, कोई सिक्योरिटी प्रॉब्लम तो नहीं है। उसके बाद जब भी अगर आप अपने मोबाइल को यूएसबी, यूएसबी से केबल से कनेक्ट करेंगे तो भी वो चेक करेगा कहीं आपके कंप्यूटर में कोई ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं है या फिर कोई ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर तो नहीं है जिससे आपका डेटा कहीं इधर से उधर हो रहा है, तो भी वो हम करेगा।
उसके बाद messaging app protection, block unexpected containing malware message, मतलब मैसेज को भी यहाँ पर प्रोटेक्शन देगा कि आपके अनवांटेड मैसेज भी नहीं आए। और साथ में block software update by USB cable, USB cable के थ्रू आपके मोबाइल में कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा। तो ये बहुत ही शानदार है, आपको इसको ऑन करके रखना है। उसके बाद बात करें इसी के अंदर एक और फीचर्स की, अगर आप देखेंगे इसी के अंदर आपको बहुत ही शानदार दे दिया गया है। नीचे की तरफ अलग से लेआउट, प्रीवियस यूज इन, ये लिखा है, जैसे लिखा है permission use in last seven days, camera permission किस किस ने यूज करी, माइक्रो परमिशन कब यूज करी, लोकेशन परमिशन किसने यूज करी, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर सेपरेट करके दे दी गई है, जो कि बहुत शानदार है। अब एक चीज और बात करें यहाँ पर है इस सेटिंग्स के अंदर, वो है हॉट स्पॉट्स को लेके। दोस्तों जब भी हम किसी को हॉटस्पॉट कनेक्ट करते हैं तो हमने किसी को एक बार पासवर्ड दे दिया तो परमानेंट पासवर्ड हो जाता है, और वो जब भी हम कभी भी ऑन करेंगे हॉटस्पॉट वो ऑटोमेटिक कनेक्ट कर लेता है, या फिर हमें पासवर्ड चेंज करना होता है जो कि हम हमेशा भूल जाते हैं। तो उसके लिए एक और यहाँ पर नया फीचर दे दिया गया है जो कि बहुत कमाल का है। तो आपको यहाँ कनेक्शन में जाके मोबाइल हॉटस्पॉट एंड ट्रेनिंग में जाना है, एंड टेथरिंग में जाना है और मोबाइल हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे तो मोबाइल हॉटस्पॉट को ऑन करते ही आप एक वहां पर एक ऑप्शन आपको दे दिया गया है वन टाइम पासवर्ड। आप इसको इनेबल करके अपना पासवर्ड किसी को शेयर करो, या फिर इसी में क्यूआर कोड का ऑप्शन दे दिया गया है। तो यहाँ से आप किसी को कनेक्ट करवाएंगे तो क्या होगा, एक मतलब कि जैसे ही वो एक बार आप अपने मोबाइल को, जैसे ही आप एक बार अपने उसको बंद करके चालू करेंगे हॉटस्पॉट को, और ऑटोमेटिक इसका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। दूसरी बार वो लॉगिन नहीं कर पाएगा जब तक आप उसको पासवर्ड शेयर नहीं करेंगे। तो यह फीचर भी यहाँ पर बहुत ही कमाल का दिया गया है। अब इसके बाद बात करें एक और नए फीचर्स की, हमेशा नए फीचर्स तो बता ही रहा हूँ, और भी नए फीचर्स की, वो है यहाँ पर फ्लाइट मोड को लेके। दोस्तों पहले क्या होता था, हम फ्लाइट मोड को ऑन करते थे तो हमारा वाईफाई और ब्लूटूथ ऑफ हो जाता था। अभी भी देख रहे हैं आप ऑफ हो चुका है। बट अब इसमें एक नया अच्छा ऑप्शन दे दिया गया है, जैसे कि अब मैं अगर मैं ब्लूटूथ को ऑन करूंगा, आप देख रहे हैं, और मैंने यहाँ पर वाईफाई को भी ऑन कर रखा है, आप देख रहे हैं। अब अगर मैं इसको ऑफ करके फिर भी ऑन करूंगा तो मेरा वाईफाई और ब्लूटूथ ऑफ नहीं होगा, क्योंकि मैंने उसको एक बार बता दिया कि भाई मैं फ्लाइट ऑन करने के बाद भी अपने मोबाइल में लोकेशन और ये ब्लूटूथ को यूज़ करता हूँ, तो वो वहाँ पर अब मुझे प्रॉब्लम नहीं देगा और मैं उसका यूज़ कर पाऊँगा। तो ये सेटिंग्स भी तो ये सेटिंग भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर दे दी गई है, इंटेलिजेंसी दे दी गई है। उसके अलावा दोस्तों बात करें और नए फीचर्स की, उसके बाद बात करें दोस्तों नेक्स्ट फीचर की, वो है लॉक स्क्रीन को लेके। अब आप लॉक स्क्रीन के अंदर जो वॉच रहती है ना, लॉक स्क्रीन के अंदर जो वॉच रहती है ना, आप उसको भी यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर उसकी लोकेशन को यहाँ पर आप चेंज आउट कर सकते हैं। आपको सिंपली अपने मोबाइल को यहाँ पर अनलॉक कर लेना है। अनलॉक करने के बाद आप लॉक स्क्रीन में पहुंच ही जाएंगे, लॉक स्क्रीन की सेटिंग्स में, तो आप इसको कहीं भी मूव ऑन कर सकते हैं। जहाँ भी आपको मूव ऑन करना है कर लो। आप यहाँ जाएंगे, कहीं भी इसको मूव ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे नए नए फॉन्ट्स भी ऐड ऑन किए गए हैं, आप अपने हिसाब से फॉन्ट्स को भी चेकआउट कर सकते हैं। और आप यहाँ पर इसको सेव कर देंगे तो आपका होम स्क्रीन वहीं से अप्लाई हो जाएगा। तो ये सेटिंग भी यहाँ पर इसके अंदर दे दी गई है।
और इसके बाद नए नए फीचर्स की बात करें तो कुछ नए फीचर्स ऐसे दिए गए हैं जो पहले samsung की ऐप होती थी, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर कुछ samsung की ऐप्स होती थी, अब उसमें से samsung हटा दिया गया है, सिंपल सिंपल नाम ले गया है, जैसे गैलेक्सी स्टोर का गैलेक्सी हटा दिया गया है, अब उसका नाम सिर्फ स्टोर रह गया गया, आप देखेंगे सिर्फ स्टोर रह गया गया। तो ये भी कुछ मोटे छोटे छोटे चेंजेस किए गए हैं। और एक चेंजेस जो बहुत ही कमाल का है वो है वेब को लेके। अगर आप अपने samsung में गाने सुनते हैं तो आप देखेंगे अब उसकी वेव्स आपको ऐसे करके दिखाई देने वाली हैं, जो कि बहुत ही शानदार लगती हैं यार, बहुत ही शानदार लग रही है। ये वाला नोटिफिकेशन तो बहुत ही शानदार। अगर आप यहाँ पर कोई गाने या म्यूज़िक सुनते हैं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन बहुत ही शानदार लगने वाली है। दोस्तों ये कुछ हाईलाइटेड फीचर्स थे या कुछ ऐसे फीचर्स थे टॉप के जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे नए अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिएगा। तो thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज like जरूर करें, और अगर आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो वो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके पूछ सकते हो। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले, और हो सके तो मुझे व्हाट्सएप पर भी फॉलो कर लेना। तो thank you.